अस्सलामुअलैकुम, हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज आपके साथ Shami kabab की ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ कि Shami kabab बिल्कुल भी फ्राई करते में टूटेंगे नहीं और बिखरेंगे भी नहीं, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। क्योंकि Shami kabab हम शैलो फ्राई करते हैं और ये अक्सर टूटते बिखरते हैं। तो चलिए आज हम इस रेसिपी को शेयर करते हैं और बहुत ही मज़ेदार चटपटे से Shami kabab बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं कीमे से बना रही हूँ। पहले जो मैंने रेसिपी शेयर करी थी वो मैंने रेशा Shami kabab की रेसिपी शेयर करी थी, आप वो भी ले सकते हैं। यहाँ पर डेढ़ किलो करीब कीमा लिया है और एक पाव दाल ली है, बड़ी इलायची, लौंग और काली मिर्च ली है और ज़ीरा लिया है। एक चम्मच ज़ीरा लिया है, दो बड़ी इलायची ली है, आधा चम्मच काली मिर्च और चार से पाँच लौंग। इसी में एक चम्मच नमक डाल दिया है और यहीं पर डाला है लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच और आधा चम्मच से भी थोड़ा सा कम हमने डाल दिया है धनिया पाउडर। और यहीं पर चार इंच का टुकड़ा हमने मोटे टुकड़ों में अदरक का काट कर डाल दिया है। अब यहीं पर एक मुट्ठी भर करके मैंने यहाँ पर डाल दिया है लहसुन और दो बड़े साइज़ के प्याज हमने काट कर डाल दिए हैं। और यहाँ पर एक कप दाल मैंने पहले ही भिगोकर धोकर अच्छे से रख दी थी। और पानी आप देख सकते हैं कि पानी मैंने बस इतना डाला है कि कीमा और दाल सिर्फ हमारी भीग जाए, इसमें पूरी तरह डूबे नहीं। आप देख सकते हैं कि पानी बहुत हल्का हल्का सा ही ऊपर आ रहा है। बस इसी तरह से हमने पानी का हिसाब लेना है कि इसमें दाल और कीमा अच्छी तरह परफेक्टली गल जाए। अब प्रेशर कुकर में सारे ही चीज़ों को हमने डाल देना है और इसको अच्छे से गलने तक पका लेना है। बस यहाँ पर हम प्रेशर लगा चुके थे और अब यहाँ पर ढक्कन खोल देते हैं और चेक कर लेते हैं दाल और कीमा को। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि चम्मच चला रही हूँ तो यहाँ पर पानी बहुत मामूली सा ही नज़र आ रहा है। अगर इतना पानी है तो चल जाएगा और अगर इससे थोड़ा ज़्यादा पानी है तो आपने प्रेशर कुकर खोल करके फुल फ्लेम करके चम्मच से चलाते हुए इसको पानी को खुश्क कर लेना है, नहीं तो कबाब का जो मिक्सचर है वो पतला हो जाएगा और पिट्ठी अच्छे से नहीं बनेगी। और यहाँ पर दाल अच्छे से गल गई थी। अब हमने इसे खुले बर्तन में कर लिया है जिससे कि कीमा और दाल अच्छी तरह ठंडा हो जाए। ठंडा करके ही हम इसे पीसेंगे। और बस ये अब हम दिखा देते हैं कुछ कटे मसाले। यहाँ पर प्याज लिया है एक बड़े साइज़ का और एक मुट्ठी हरा धनिया लिया है, बारीक कटा हुआ अदरक करीब तीन से चार इंच का और बारीक कटी हुई पाँच से छः हरी मिर्च ली हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कीमा वगैरह हमने ठंडा करके रखा था अच्छी तरह से हो चुका है और ये थोड़ा सख्त हो जाता है रखने के बाद। आप देख सकते हैं कितना थिक सा हो गया है। तो बस अब हमें हमने इसको मिक्सर में डाल देना है और पीस लेना है। आप चाहें तो सिल पर भी पीस सकते हैं। और ये पिट्ठी हमारी अच्छे से तैयार हो गई है। ये Shami kabab मैं बिना अंडा डाले बनाऊंगी क्योंकि कई लोगों को हेल्थ इशू होता है कि वो एग डाइजेस्ट नहीं कर पाते, तो आप इस तरह से बना सकते हैं। और अगर आप अंडा डालना चाहें तो आप इस स्टेज पर अंडा डाल सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर सारे ही कटे मसाले डाल दिए हैं और यहाँ पर आप नमक भी टेस्ट कर सकते हैं। अगर नमक आपको कम लग रहा है तो आप डाल सकते हैं, मिर्च कम लग रही है तो कटी हरी मिर्च डाल सकते हैं। अब ये सारी चीज़ों को हमने मिक्स कर लेना है। अब मैं आपको बताऊंगी वो जादुई टिप जिससे कि आप इनको डीप फ्राई करके भी फटाफट से कितने भी मेहमान हो तो ये बहुत इजीली डीप फ्राई करके तैयार किए जा सकते हैं। क्योंकि Shami kabab जब भी हम शैलो फ्राई करते हैं ना तो बहुत बार ये इशू आता है कि बिखर रहा है कबाब। तो या तो मिक्सचर आपका जो है ना थोड़ा पतला होता है, इस वजह से कबाब ऑयल में जाते हुए बिखर जाते हैं। तो उस स्टेज में आप एक तो अंडा डालना थोड़ा अवॉइड करें और थोड़ा सा बेसन डाल सकते हैं। लेकिन बेसन डालने से क्या होगा कि टेस्ट जो है ना डिसबैलेंस हो जाएगा, ज़्यादा बेसन की या दाल की जो है ना टेस्ट आने लगेगा। तो मैं यहाँ पर आपको एक टिप देने वाली हूँ जिससे कि बहुत ही ईजीली जो है ना कबाब फ्राई हो जाते हैं। शैलो फ्राई तो छोड़ो, आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो देखिए अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। अब जो ये Shami kabab का मिक्सचर हमने तैयार किया है, इसे आराम से आप शैलो फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल नहीं फटेंगे। लेकिन कई बार होता है कि मेहमान ज़्यादा हैं और आपको चाहिए कि फटाफट कबाब तले जाएं, क्योंकि Shami kabab तलने में थोड़ा टाइम लगता है। तब आप उस स्टेज में ये ट्रिक जो है ना फॉलो करेंगे तो बिल्कुल भी डीप फ्राई करते टाइम भी नहीं फटेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच, सिर्फ एक बड़ा चम्मच कॉर्न स्टार्च डाला है और यहीं पर थोड़े से हम ब्रेड क्रम्ब डालेंगे। समझे कि ये समझे एक मुट्ठी से थोड़ा सा ज़्यादा डाल रही हूँ, कटोरी भी नहीं है, बहुत थोड़ा सा डालना है। इससे इसमें क्रिस्पीनेस भी आएगी और ये बिल्कुल भी ऑयल में जाकर बिखरेंगे नहीं। एक बार आप इस ट्रिक को यूज़ करके देखिएगा, आपको पता चलेगा कि कितनी बेहतरीन ये ट्रिक है और कितने अच्छे से इसमें कबाब बनते हैं। क्योंकि अगर आप बेसन डालेंगे ना, उसमें बेसन की स्मेल ज़रूर आएगी। तो बेसन से एक तो बहुत ज़्यादा डालना पड़ेगा बाइंडिंग के लिए, तो उस स्टेज में क्या है कि बेसन की स्मेल ज़्यादा आ जाती है। लेकिन अगर आप कॉर्न स्टार्च और ब्रेड का इस्तेमाल करेंगे तो बिल्कुल भी स्मेल नहीं आती। अब मैंने यहाँ पर सारी Shami kabab की टिक्कियाँ तैयार कर ली हैं और यहाँ पर ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है और यहाँ पर मैंने काफ़ी अच्छा सारा ऑयल लिया है और यहाँ पर हमने बिल्कुल अच्छे से ये कबाब डाल दिए हैं। मीडियम फ्लेम पर हमने इनको फ्राई करना है, क्योंकि हाई फ्लेम पर अगर आप करेंगे तो ये जल जाएंगे, अंदर से कच्चे रहेंगे। तो इसलिए मीडियम फ्लेम पर ही हमने जो है ना कबाब फ्राई करने हैं। और ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये फ्राई कर रहे हो रहे हैं। लेकिन आपने बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जैसे आप कबाब डालेंगे ना, आपने चम्मच नहीं चलाना है। ये हर चीज़ के लिए है कि आप कोई भी चीज़ ऑयल में डाल रहे हैं तो आप फ़ौरन से जो है ना चम्मच ना चलाएं, नहीं तो जो है ना वो चीज़ टूटेगी तो बिखरेगी। तो ये जब तक अच्छी तरह इस पर एक लेयरिंग नहीं आ जाती, आपने इसमें स्पून नहीं लगाना है। तो ये देखिए मैंने करीब डेढ़ से दो मिनट से दो मिनट से तीन मिनट के आसपास ही अच्छे से पका होगा, मैं अंदाजे से ही बता रही हूँ। तो ये एक अच्छी सी लेयरिंग जब आ गई तभी मैंने यहाँ पर पलटा है। आप टाइमिंग नोट कर लें, क्योंकि मैंने कैमरा बिल्कुल भी <laughs> इतनी देर तक के ना जो है ना बंद नहीं किया था, तो पूरी पूरी रिकॉर्डिंग आई है। तो एक मिनट लगा है या डेढ़ मिनट, मुझे अंदाज़ा नहीं हुआ, आप देख लीजिएगा। तो ये देखिए कितने अच्छे से सुनहरे से ये कबाब हमारे तैयार हो रहे हैं।
जैसे ही चम्मच किनारों पे लगेगा तो हल्का सा निकल जाता है, लेकिन वो बिल्कुल बिखरेगा नहीं। ये देखिए थोड़ा सा मेरा स्पून लगा है तो हल्का सा वो, ये देखिए बस इतनी, इतना ही होगा, पूरा बिखर जाता है ना जैसे कबाब, वो बिल्कुल ही नहीं बिखरेगा। एक बार आप इस ट्रिक को ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, इतने बेहतरीन, इतने लाजवाब कबाब बनेंगे ना जिसकी कोई हद नहीं। इस तो इनको ना मैं बन में लगा करके बर्गर भी बना लेते हैं फटाफट से और बहुत ही मज़े के बनते हैं। आराम से कोई भी मेयोनीज़ वगैरह किसी भी तरह की सॉस ले लें, मेयोनीज़ लगा लें और वेजिटेबल्स टमाटर प्याज वगैरह लगा करके आप बन में लगा करके भी खाएं। बन कबाब तो वैसे भी बहुत फेमस है। तो देखिए कितने अच्छे से तैयार हुए हैं। अब मैं बाकी के भी इसी तरह फ्राई कर लेती हूँ। मैंने ढेर सारे फ्राई करे थे, जितने भी मैंने बनाए थे ना, मैंने मुझे ज़रूरत थी मैंने सारे ही बनाए थे और यकीन करें मुझे पंद्रह मिनट भी नहीं लगे थे। पंद्रह मिनट भी मैं गलत ही बता रही हूँ, थोड़ा सा <laughs> टाइमिंग का मुझे अंदाज़ा नहीं होता। आप देख सकते हैं मैंने कैमरा बिल्कुल भी पॉज नहीं किया था जिस टाइम ये फ्राई हो रहे थे। आप डेढ़ से दो मिनट तो लगा ही लें कि हमने मीडियम फ्लेम पर इनको फ्राई करने हैं। बहुत मज़ेदार और बहुत चटपटे चटपटे तो आप जितना मिर्च डालेंगे, जितना नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे उतना ही होगा, तो आप उस हिसाब से डाल लीजिएगा। तो बस ये देखिए कितने अच्छे से सुनहरे सुनहरे हमारे कबाब तैयार हो रहे हैं। बस इनको तल लेते हैं और फिर हम आपको दिखाएंगे इन्हें प्लेट में निकाल करके। मैंने, मुझे टाइम कम था तो मैंने बहुत अच्छे से प्लेटिंग कुछ भी नहीं करी और वैसे भी आपको पता है मैं बहुत सिंपल सी <laughs> प्लेटिंग करती हूँ। आप अच्छे से जो है ना प्लेटिंग करिए और मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में ज़रूर भेजिएगा अपने बनाए हुए कबाबों की तस्वीर। तो ये देखिए गर्मा गर्म कबाब तैयार हैं, निकाल लेते हैं। ये देखिए क्या बेहतरीन शक्ल निकल कर आई है। और इनको आप ना कबाब पराठा भी बना सकते हैं। कबाबी पराठा भी इंशाल्लाह मैं बनाना बताऊंगी, बहुत मज़े का बनता है और बहुत आसान है। मेरे यहाँ तो बच्चों को बहुत पसंद है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को भी ये कबाब की सिंपल सी और डिफरेंट सी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी है। अगर आपको पसंद आई है मेरी ट्रिक तो इसको आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। और अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर रेसिपीज़ वगैरह शेयर कर दें जिससे कि सबकी प्रॉब्लम दूर हो जाए। तो दुआ में याद रखिएगा, इंशाल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।